हे फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने ले लिया है palak. ठंड के मौसम में palak खाने का मज़ा ही अलग होता है। तो फ्रेंड्स, palak को मैंने अच्छी तरह से कट कर लिया और फिर इसे पानी में मैंने तीन से चार बार अच्छी तरह से धो लिया है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे palak के साग की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें मैंने बैंगन डालकर बनाया है। तो साथ ही साथ मैंने बैंगन को भी कट करके अच्छी तरह से धो लिया था। तो ये रेसिपी बहुत ही अच्छी बनती है क्योंकि बैंगन और palak में काफ़ी आयरन होता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने क्या किया है, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ले लिया है नमक और तड़के के लिए ले लिया है जीरा राई, सूखी दो लाल मिर्ची और हरी मिर्ची, साथ ही साथ मैंने ले लिया है हल्दी। तो सबसे पहले आपका स्टेप ये है कि सबसे पहले आपको चढ़ाना है कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देना है तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें आपको डाल देना है बैंगन रोस्ट करने के लिए। तो अगर आप सरसों का तेल यूज़ करते हैं तो ज़्यादा बेटर होगा क्योंकि सरसों के तेल में साग बहुत ही अच्छा बनता है। तो मैंने यहाँ पे तेल में डाल दिया है बैंगन और इसे भुनना शुरू कर दिया है। डीप फ्राई नहीं करना है, स्वैलो फ्राई करना है, इसीलिए बैंगन जले नहीं, ध्यान रखिएगा इस चीज़ पे। इसे अच्छी तरह से चलाते रहिए जब तक कि इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। और आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा बैंगन अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। इसे मैंने प्लेट में दूसरी तरफ निकाल लिया है। <clears throat> जैसे ही आपका बैंगन का कलर चेंज हो जाएगा आप इसे निकाल दीजिएगा। फिर मैंने क्या किया है, उसी कढ़ाई में ही वापस से मैंने तेल डाल दिया है और तेल गर्म होने का इंतज़ार किया। तेल जैसे ही गर्म हुआ इसमें मैंने डाल दिया तड़के में जीरा और राई। जैसे ही आपका जीरा और राई चिटकने लगेगा समझना आपका जीरा राई अच्छी तरह से उसमें तेल में मिल गया है। फिर इसमें आपको डाल देना है दोनों सूखी मिर्ची लाल वाली और इसे अच्छी तरह से चलाना है जब तक कि आपका मिर्ची भी अच्छी तरह से ब्राउन ना हो जाए। जैसे ही मिर्ची आपकी अच्छी से ब्राउन हो जाएगा तो आप समझिएगा कि आपका तड़का अच्छी तरह से रेडी है। फिर इसमें मैंने डाल दिया है palak. Palak को मैंने डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है हल्दी। फिर डाल दिया मैंने इसमें नमक। फिर इसे अच्छी तरह से मैंने चलाना शुरू कर दिया है। इसे 10 से 15 मिनट के लिए आपको ढकना पड़ेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अच्छी तरह से palak को चला दिया है। इसमें नमक और हल्दी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। फिर मैंने इसे ढक दिया था और आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा palak पानी छोड़ दिया है। लो फ्लेम पर ही रखिएगा ताकि palak आपका जले नहीं। लो फ्लेम पे रखेंगे तो आपका palak भी धीरे-धीरे गलना शुरू होगा और ये पानी छोड़ने लगेगा।
और आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा palak अच्छी तरह से गल गया है। फिर इसमें मैंने डाल दिया है बैंगन। हाई फ्लेम मत करेगा, लो फ्लेम पर ही रखिएगा और बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा। साथ साथ में palak के साथ आपका बैंगन भी इसमें अच्छी तरह से गल जाएगा और इसे बीच बीच में आप चेक करते रहिएगा, या तो हो सके बेटर होगा आप इसे ढक ही दीजिए। और आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा बैंगन अभी तक गला नहीं है, तो वापस से मैं इसे ढक दूँगी पाँच से छः मिनट के लिए। उसके बाद इसे मैंने अच्छे से चला लिया है। फिर क्या करना है, फ्लेम को हाई करिए और इसे अच्छी तरह से चला लीजिएगा ताकि साग का पानी सूख जाए। आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा साग का पानी अच्छी तरह से सूख गया है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी में आयरन बहुत होता है। आप इसे चावल दाल के साथ भी सर्व कर सकते हो। और ये तो मेरा साग बनकर रेडी हो गया। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।